हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए प्रीवियस ईयर एग्जाम Ntpc में पूछे गए most important question लाए हैं, जो agragami आने वाले Ntpc और Group d exam के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। दोस्तों, ये Rrb ntpc stage 28/3/2016 को सेकेंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट में पूछे गए most important question लाए हैं, जो agragami आने वाले Ntpc और Group d exam के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। दोस्तों, इसमें Gk, Gs और जनरल अवेयरनेस के most important question हैं। दोस्तों, आप सभी को पता है कि Ntpc के एग्ज़ाम 28 दिसंबर 2020 से स्टार्ट हो जाएगा और एग्ज़ाम के लास्ट समय में प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम के क्वेश्चन करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि रेलवे के एग्ज़ाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिपीटेड क्वेश्चन होते रहते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका 36वां प्रश्न है। दोस्तों, इसके पहले शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन करा दिया गया है, जिसका Link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां से जाकर आप शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन देख सकते हैं। तो आज आपका 36वां क्वेश्चन है, सर्वाधिक ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पुरुष रिकॉर्ड किसके नाम पर है? तो सर्वाधिक ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पुरुष रिकॉर्ड का नाम वॉल्ट डिज्नी के पास है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों, आप याद रखिएगा जो 2020 है उसमें किस फिल्म को ऑस्कर पुरस्कार दिया गया है? तो पैरासाइट को दिया गया है, पैरासाइट, पैरासाइट को दिया गया है। चलिए दोस्तों, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि पद्मश्री से सम्मानित किए जाने वाले पहले हॉकी खिलाड़ी कौन थे? तो पद्मश्री से सम्मानित किए जाने वाले पहले हॉकी खिलाड़ी बलबीर सिंह सीनियर हैं। इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों, आप इन प्रश्नों को देखकर जो वर्तमान में करंट अफेयर के क्वेश्चन है उनको आप याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से एथेनॉल किससे प्राप्त किया जा सकता है? तो निम्नलिखित में से एथेनॉल गन्ना से प्राप्त किया जाता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। गन्ना से एथेनॉल प्राप्त किया जा सकता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि मोटापे को नापने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो मोटापे को नापने के लिए निम्नलिखित में से बीएमआई का यूज किया जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों, ये सब प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन रेलवे में Ntpc में रिपीटेड होंगे, इसलिए इस वीडियो का आप स्टार्टिंग से देकर लास्ट तक देखें। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि लीवर पर वह बिंदु कौन सा है जो अपने स्थान पर स्थित रहता है? तो लीवर पर वह बिंदु कौन सा है? तो इसका राइट आंसर पल फलक्रम होगा। तो इसका राइट आंसर सी होगा। फलक्रम लीवर पर वह बिंदु है जो अपने स्थान पर स्थित रहता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो पक्षियों के अध्ययन को आर्थनोलॉजी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। आर्थनोलॉजी जो पक्षियों का अध्ययन है। इस तरह जितने भी अध्ययन है उन सबको आप याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें Physics, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब प्रकार के क्वेश्चन है। चलिए बयालीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह प्लूटो है। इसका राइट आंसर, सॉरी दोस्तों, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध है। इसका राइट आंसर सी हो, सी है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि विद्युत आवेश का एसआई मात्रा क्या है? इन सब प्रश्नों को आप उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें और लास्ट में ये भी बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन का आंसर करेक्ट हुए। तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रा क्या है? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रा कूलाम्ब होता है। इसका राइट आंसर बी है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि डेनमार्क की राजधानी क्या है? तो डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेग है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। तो डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका राइट आंसर सी है, पेरिस। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि भारत में सबसे पुराना बांध कौन सा है? इसको आप याद रखिएगा, जो भूगोल का क्वेश्चन है। तो भारत में सबसे पुराना बांध ग्रैंड अनिकुट है। इसका राइट आंसर डी होगा, जो कल्लानाई में है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि 2018 में शीतकालीन ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित होंगे? 2018 में जो शीतकालीन ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित हुए हैं? तो इसका राइट आंसर यांग चांग में है। तो इसका राइट आंसर बी है।
करंट अफेयर के क्वेश्चन इससे आपको पता चल जाएगा, उससे आप याद रख सकते हैं। पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो पानी के अंदर वस्तुओं का पता लगाने के लिए सोनार का यूज किया जाता है। इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के जनरल गवर्नर राजेंद्र प्रसाद थे। तो इसका राइट आंसर सी होगा। सॉरी दोस्तों, इसका राइट आंसर बी होगा, लॉर्ड माउंटबेटन। तो स्वतंत्र भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम क्या है? तो अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा बी, लाइका। अंतरिक्ष में जाने वाले सर्वप्रथम कुत्ते का नाम लाइका है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? तो भारतीय संविधान में टोटल सात मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। तो भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? भारतीय संविधान में टोटल सात मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि 2015 में पुरुषों का फ्रेंच ओपन पुरस्कार किसने जीता है? तो दोस्तों, जो 2020 में फ्रेंच ओपन पुरस्कार हो उन सबसे संबंधित पुरस्कारों का आप याद रखिएगा। तो 2015 में पुरुषों का फ्रेंच ओपन पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, स्टेन वावरिंका। अगला प्रश्न, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा दूसरा देश कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा दूसरा देश रूस है। तो इसका राइट आंसर सॉरी कनाडा है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा दूसरा देश कनाडा है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि द्रविड़ मुनेत्र कड़गम की स्थापना किसने की है, जिसे डीएमके के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर सी होगा, सी एन अन्नादुरई। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय अंतरिक्ष का जनक विक्रम साराभाई को कहा जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम क्या है? तो कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम माइक्रोचिप है। इसका राइट आंसर ए होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि किस देश का स्वतंत्र दिवस चार जनवरी को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर बी होगा। सॉरी, किस देश का स्वतंत्र दिवस चार जनवरी को मनाया जाता है? तो म्यांमार का स्वतंत्रता दिवस चार जनवरी को मनाया जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है, किस ग्रह के एक चंद्रमा का नाम गैनीमीड है? इन सब प्रश्नों का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखें दोस्तों। तो किस ग्रह के एक चंद्रमा का नाम गैनीमीड है? तो इसका राइट आंसर ए होगा, बृहस्पति के चंद्रमा का नाम गैनीमीड है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, ए की आई से क्या अभिप्राय है? ए की आई से अभिप्राय एयर क्वालिटी Index है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि खो खो खेल में खेलते समय मैदान में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो खो खो खेल खेलते समय मैदान में नौ खिलाड़ी होते हैं। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर बी होगा, इक्कीस जून को। इक्कीस जून को इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है। इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? जो लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे जी we Mavalankar थे। तो इसका राइट आंसर ये होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि पोलियो के टीके की खोज किसने किया था? तो जो पोलियो के टीके की खोज किसने किया था? तो इसका राइट आंसर बी होगा, जोनास साल्क। जोनास साल्क ने पोलियो के टीके की खोज किया था। इसका राइट आंसर बी है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, जो अनोखा है वह मालूम करे, मंदिर ईंट महल घर। इसका राइट आंसर बताइए। तो जो अनोखा है इसमें से कौन सा अलग है दोस्तों, ये इसको बताना है आपको। तो जो अनोखा है वह मालूम करे, तो आपका मंदिर ईंट और महल घर में से कौन अनोखा है? इसका राइट आंसर होगा बी ईंट। देखिए ईंट से मंदिर महल और घर बना सकते हैं, इसलिए ये अलग है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? तो गौतम बुद्ध को ज्ञान बोध गया में प्राप्त हुआ था। तो इसका राइट आंसर ए होगा, बोध गया में गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि इस ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व कौन सा है? तो इस ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व आयरन है। तो इसका राइट आंसर डी होगा।
अगले प्रश्न, सॉरी दोस्तों, इस ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व कौन सा है? तो इसका राइट आंसर बी होगा हीलियम। हीलियम जो है सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, किस देश ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट की थी? तो किस देश ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट की थी? तो इसका राइट आंसर होगा बी फ्रांस। फ्रांस ने यूएसए को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी भेंट की थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन थी? एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो इसका राइट आंसर होगा सी कमलजीत संधू। कमलजीत संधू ने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि रविन्द्रनाथ टैगोर को किस वर्ष में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि पुस्तक के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। यह कब दिया गया था? तो यह पुरस्कार 1970 में रविंद्रनाथ टैगोर को यह पुरस्कार 1913 में दिया गया था। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन रिपीटेड होंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि अजंता एवं एलोरा की गुफाएं किस राज्य में है? अजंता और एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य में है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि P L P S L V से क्या अभिप्राय है? पी एस एल वी से क्या अभिप्राय है? इसका राइट आंसर बताइए। तो पी एस एल वी का अभिप्राय है कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है। तो इसका राइट आंसर सी होगा। इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा दोस्तों। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि रायट रिटर्न एक समाचार एजेंसी है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? जो रिटर्न्स है इसका मुख्यालय बताना है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर ए होगा यूके। यूके में रिटर्न्स एक समाचार एजेंसी का मुख्यालय है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, अगला प्रश्न, डॉल्फिन के समूह को क्या कहा जाता है? जो डॉल्फिन है उसके समूहों को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर बी होगा, पॉड कहा जाता है। डॉल्फिन के समूहों को पॉड कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप कि RRB NTPC stage first shift third के क्वेश्चन को देख लेते हैं। चलिए बहत्तर पचहत्तर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? देखिए बायोलॉजी से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड हो चुके हैं। जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका को कहा जाता है। तो कोशिका को जीवन की मूलभूत इकाई कहा, कहलाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम छिद्रयुक्त है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, चिकनी मिट्टी। चिकनी मिट्टी जो है न्यूनतम छिद्रयुक्त है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि 2015 में किस यूनिवर्स खिताब किसने जीता था? तो 2015 में मिस यूनिवर्स का खिताब किसने जीता था? तो इसका राइट आंसर बी होगा पिया वुचबैक को। इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? जो चाणक्य थे उनका एक अन्य नाम क्या था? इसका राइट आंसर विष्णुगुप्त। तो चाणक्य का जो एक अन्य नाम था विष्णुगुप्त था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो ब्रह्म समाज के जो संस्थापक थे दोस्तों, यहाँ से आप संस्थापक को आप याद रखिएगा। तो ब्रह्म समाज के जो संस्थापक थे राजा राम मोहन राय थे। तो इसका राइट आंसर ए होगा। तो सेवेंटी नाइन का राइट आंसर ए होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित नदी निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट में से निकलती है? तो निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर बी होगा, कृष्ण जो नदी है पश्चिमी घाट से निकलती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, और सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो इक्यासी नंबर, तो सुभाष चंद्र बोस के पिता कौन थे? तो जानकी नाथ बोस थे। तो इसका राइट आंसर बी होगा, जानकी नाथ बोस सुभाष चंद्र बोस के पिता थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, गुरुचरण सिंह। गुरुचरण सिंह को मुक्केबाजी के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्कृष्ट धातु है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा बी, चांदी। चांदी एक उत्कृष्ट नोबल धातु है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से किसने 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीता था? तो इसका राइट आंसर होगा बी, बिग हीरो को। बिग हीरो को 2015 में सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर पुरस्कार मिला था। जबकि याद रखिएगा जो 2020 है उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म को ऑस्कर पुरस्कार पैरासाइट को दिया गया है। पैरासाइट, इसको याद रखिएगा कि 2020 में पैरासाइट को पुरस्कार दिया गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? तो ग्रेट ब्रिटेन का था। तो इसका राइट आंसर सी होगा।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि मारियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? जो मारियाना ट्रेंच है किस महासागर में स्थित है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा बी, प्रशांत महासागर में। मारियाना ट्रेंच प्रशांत महासागर में स्थित है और सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर ही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज है। इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, पीछे की ओर दौड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा है? तो पीछे की ओर दौड़ने वाला एकमात्र पक्षी हमिंग बर्ड है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। हमिंग बर्ड एक ऐसी पक्षी है जो पीछे की ओर दौड़ सकती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा है? तो जो ऑक्टोपस है उसके खून का रंग नीला होता है। तो इसका राइट आंसर बी है। इसको याद रखिएगा दोस्तों, ऑक्टोपस के खून का रंग नीला होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया का सबसे घनी आबादी वाला शहर सिडनी है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। सिडनी ऑस्ट्रेलिया का सबसे अधिक घनी आबादी वाला शहर है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ पर स्थित है? जो भारतीय विज्ञान, दोस्तों ये अभी तक एग्जाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप याद रखिएगा कि भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ पर स्थित है। तो भारतीय विज्ञान संस्था बंगलुरु में स्थित है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेल में से हटा दिया गया है? तो निम्नलिखित में से कौन सा खेल ओलंपिक खेल में से हटा दिया गया है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा बेसबॉल सी, इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का क्या तात्पर्य है? तो कंप्यूटर के संदर्भ में लैन का तात्पर्य, तो इसका राइट आंसर होगा C, legal area network. LAN का फुल फॉर्म होता है लीगल एरिया नेटवर्क। तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है दोस्तों, इन सब प्रश्नों को आप याद रखिएगा। तो अगला प्रश्न आपका है कि वर्तमान में हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले रासायनिक प्रतीकों की उपयोग विधि किसने तैयार की थी? तो इसका राइट आंसर होगा सी, बर्जिलियस ने। बर्जिलियस ने रासायनिक प्रतीकों का उपयोग किया था। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि पृथ्वी का जल चक्र किसके द्वारा संचालित होता है? जो पृथ्वी का जल चक्र है किसके द्वारा संचालित होता है? इसका राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर होगा सी, सूर्य। पृथ्वी का जल चक्र सूर्य द्वारा संचालित होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है ओ एन जी सी का मुख्यालय कहाँ पे है? तो जो ओ एन जी सी है इसका मुख्यालय देहरादून में है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि रॉबर्ट गालब्रेथ को बेहतर तरीके से किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर डी होगा। जे के रॉलिंग, जे के रॉलिंग के नाम से रॉबर्ट गैल्ब्रेथ को जाना जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर होगा बैडमिंटन। थॉमस कप को बैडमिंटन से जुड़ा है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि सूर्य की ऊर्जा किस माध्यम से उत्पन्न होती है? जो सूर्य की ऊर्जा है किस माध्यम से उस उत्पन्न होती है? तो परमाणु संलयन से उत्पन्न होती है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। सूर्य की ऊर्जा, सॉरी, सूर्य की ऊर्जा परमाणु संलयन से उत्पन्न होती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है? तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा चंडीगढ़। चंडीगढ़ शहर वास्तुकला की दृष्टि से नियोजित शहर है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? तो सबसे बड़ा स्तनपायी, तो इसका राइट आंसर सी होगा, ब्लू व्हेल। ब्लू व्हेल सबसे बड़ा स्तनपायी है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि शब्द विषुवत संदर्भित करता है, तो शब्द जो विषुवत है किसको संदर्भित करता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर बी होगा। दिन और रात का एक समान अवधि के होते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है, आपका अगला प्रश्न दोस्तों, ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को किससे परिभाषित किया गया था? तो जो पारिस्थितिक तंत्र है उसकी संकल्पना को आर्थर टांसले ने परिभाषित किया था। इसका राइट आंसर ए होगा। अगले प्रश्न के चलते अगला प्रश्न आपका है कि दुनिया में बोली जाने वाली दूसरी सबसे बड़ी भाषा कौन सी है? दुनिया में बोली जाने वाली सबसे बड़ी भाषा स्पेनिश है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? जो विकास का सिद्धांत है किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो इसका राइट आंसर ए होगा, चार्ल्स डार्विन ने विकास का सिद्धांत प्रस्तावित किया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि लाइट पेन क्या है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो लाइट पेन एक इनपुट डिवाइस है, तो इसका राइट आंसर बी है। दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में आप ये भी बताइएगा कि आपके कितने आंसर करेक्ट हुए हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न के बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में, भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो ये 2016 में पूछा गया, उसके हिसाब से दोस्तों कि भारत में वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश टी एस ठाकुर थे, इसका राइट आंसर डी है। लेकिन अब वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन है, इसको आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। चलिए अगले बा अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि रियाल रियल किस देश की मुद्रा है? सॉरी दोस्तों, रियाल जो है किस देश की मुद्रा है, इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा सी, ब्राजील। ब्रजा रियाल ब्राजील की मुद्रा है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है, इसका आप राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा निष्क्रियकरण सी। तो निष्क्रियकरण रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है, इसे सम्मानित होने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है, इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर डी है, देविका रानी को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने प्रथम व्यक्ति थी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि किस अभ्यारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर होगा डी, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। इन सब प्रश्नों का आप याद रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन के सक्षम है? तो पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा जाइलम सी। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि इनमें से कौन एक भारतीय गणितज्ञ है? इसका राइट आंसर दोस्तों बताइएगा। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। तो इनमें से कौन एक भारतीय गणितज्ञ है? तो इसका राइट आंसर होगा सी, भास्कर एक भारतीय गणितज्ञ हैं। दोस्तों यहाँ पे आपके सेकेंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। दोस्तों इसी तरह आपको daily first first shift, second shift और थर्ड शिफ्ट में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाएंगे। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह की वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.